आसिम रियाज के फैंस और एल्विश आर्मी में इस वक्त मुकाबला बहुत जोरों शोरों से चल रहा है दोस्तों। इस वक्त सोशल मीडिया पर एक जंग सी छिड़ गई है जब से एल्विश ने हाईलाइट किया कि भाई उनको जो है एक बिग बॉस के एक्स कंटेस्टेंट ने अब्यूज किया है, मिडल फिंगर दिखाई है और एल्विश ने उसका जवाब भी दिया। चलिए बात करते हैं अब किस तरीके से आसिम की सपोर्ट में आसिम के फैंस उठकर आए हैं और उन्होंने एक क्लिप काफी ज्यादा वायरल कर दिया है जहां पर अभिषेक और एल्विश बात कर रहे हैं आसिम रियाज के ही बारे में। तो स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो ये किस्सा तब से शुरू हुआ जब से एल्विश ने हाईलाइट किया ये पॉइंट कि उन्हें अब्यूज किया गया है। उन्होंने हालांकि नाम नहीं लिया, लेकिन लोग इशारा समझ गए थे कि कहां से ये चीजें आ रही हैं। एक लाइव कॉन्सर्ट में आसिम रियाज ने एल्विश को मिडल फिंगर दिखाई, ये कहकर कि लाइव आओ फिर काउंट करो नंबर्स, और उसके बाद उन्होंने मिडल फिंगर दिखाई। और यहाँ पे जिस तरीके से इंस्टाग्राम पर लाइव आए थे elvish yadav और उन्होंने रिकॉर्ड ब्रेक किए थे, उन सारी चीजों के लिए मिडल फिंगर दिखाई गई। तो एक किस्म से इसे अब्यूजिव ही माना जाएगा। तो दोस्तों अब जो है जिस तरीके का जवाब एल्विश ने आसिम को दिया है कि अगर हिम्मत है तो सामने आओ, काफी सारी चीजें उन्होंने अपने व्लॉग में कही, उन चीजों पर रिएक्ट कर रहे हैं अब आसिम रियाज के फैंस। और वो फैंस एक क्लिप लेकर आए हैं जो clip Bigg Boss OTT season two का है, जिस क्लिप में अभिषेक और एल्विश की बातें हो रही हैं कि देखो एक जनता के दिमाग में रहा था, कुछ लोगों को ये भी लगा कि आसिम रियाज विनर था सीजन तेरह में, कुछ लोगों को ये भी लगा कि आसिम विनर था। तो कहीं ना कहीं ये मैटर नहीं करता कि बिग बॉस कौन जीता, ये भी मैटर करता है कि दिल किसने किसने जीते हैं। तो ये बातें जो हैं, ये चीजें खुद एल्विश ने कही हैं और एल्विश के ही ये वाक्य थे कि भाई आ, कुछ लोगों को ये भी लगा कि आसिम रियाज ही विनर था। उस वक्त जो है घर में विनर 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 कौन बनेगा या जनता का विनर कौन, बिग बॉस का विनर कौन, बड़ी बातें इस वक्त चल रही थी, क्योंकि अभिषेक पर सवाल उठ रहे थे कि वो वाइल्ड कार्ड को विनर नहीं मानते। तो यही कॉन्वर्सेशन चल रही थी जिसमें आसिम रियाज का भी नाम आया था। और आसिम के लिए ये वर्डिंग जो है एल्विश ने खुद यूज की थी कि भाई कुछ लोग मानते हैं कि आसिम रियाज ही विनर था उस सीजन का, क्योंकि हम जानते हैं कि सिद्धार्थ और आसिम में मुकाबला जो है काफी खतरनाक रहा। इनकी दोस्ती से लेकर इनकी दुश्मनी तक की कहानी बहुत फेमस रही थी बिग बॉस के घर में। तो इस तरीके की चीजें इस वक्त सोशल मीडिया पर चल रही है। अब एक निशाना आता है एल्विश आर्मी की तरफ से, दूसरा निशाना आता है आसिम रियाज के फैंस की तरफ से। तो ये जंग सी छिड़ गई है। अब जब तक ये दोनों आकर इसे शांत नहीं करेंगे तो भाई ये सिलसिला चलता रहेगा। आप सभी को क्या है कहना कमेंट्स में बताइए जरूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।